हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबों का icd classes में। आज का जो टॉपिक है वो जो मैंने आपको पहले ही बता रखा है, constitutional and non constitutional body जो आपका होती है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो उसी का एक टॉपिक है Attorney General of India. ये constitutional body है इंडिया का, ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि constitutional body किसको कहते हैं और नॉन constitutional body किसको कहते हैं, स्टैट्यूटरी बॉडी किसे कहते हैं। तो आप उस वीडियो को जाके पहले देख लीजिए, मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा। तो बेसिकली ये जो टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल भी है, अब काफ़ी मतलब एक मिनिमल आपको समझ होनी चाहिए। अगर आप इसको एक बार समझ जाओगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ईजी हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास। और इसमें हम लोग जानेंगे अटॉर्नी जनरल क्या है, इसके पावर्स क्या क्या होते हैं, कैसे अपॉइंट होता है, क्या क्या स्पेशलाइजेशन है। क्योंकि 2019 में जहाँ तक मुझे याद आ रहा है Upsc में डायरेक्ट इससे क्वेश्चन पूछ दिया गया था, जबकि कभी इससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता था, कभी आज तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। हाँ, प्रीलिम्स में क्वेश्चन आते थे मगर मेंस में क्वेश्चन नहीं आते थे। इस बार 2019 में आपका डायरेक्ट अटॉर्नी जनरल के बारे में लिखने को क्वेश्चन आ गया था मेंस के एग्जामिनेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और सबसे पहले अगर आप लोग इस चैनल में नहीं हुए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले जो आपका आर्टिकल 76 है, आर्टिकल 76, या आपको जैसे पता होगा 76 से लेके 78 तक आपको कौन सा आता है, 74 से लेके 78 तक जो आपका आर्टिकल आप याद कर पा रहे होंगे तो ये एग्जीक्यूटिव का रहता है। तो इसी में सब कोई मिस कर जाते हैं ये 76 को ही, और इसी से क्वेश्चन आ गया था मेंस में। तो आर्टिकल जो 76 है वो प्रोवाइड करता है AGI का office, Attorney General of India का ऑफिस 76 प्रोवाइड करता है। देखिए ये जो ऑफिस रहता है वो हाईएस्ट लॉ ऑफिस होता है इन कंट्री। बेसिकली जो आपका अटॉर्नी का मतलब ही होता है ना लॉ ऑफिसर, और जनरल मतलब हाईएस्ट। तो जो सबसे हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होता है कंट्री में उसको हम लोग कहते हैं Attorney General of India. अच्छा, कई देशों में इसका अलग अलग भी नाम है, कई जगह सॉलिसिटर भी कहा जाता है इसको डायरेक्टली, और कई जगह अटॉर्नी भी कहा जाता है। तो ये अलग अलग देशों की अलग अलग बात है। सॉलिसिटर जबकि इंडिया में इसका कुछ और मतलब होता है, मैं आपको बताऊंगा कि आगे सॉलिसिटर भी कौन होते हैं। तो ये चीफ लीगल एडवाइज़र होते हैं government of India के। तो मैं आपको सबसे पहले बहुत बेसिक सी चीज़ आपको फंडा समझा दूँ ना कि government of union government of India है। यूनियन government of India को अपने किसी भी चीज़ को जब भी एज ए लीगल एडवाइज़र की ज़रूरत पड़ती है, ओके, जब भी किसी भी अगर कोर्ट में कोई केस चलता है यूनियन ऑफ गवर्नमेंट के अगेंस्ट, तो इसको एक एडवोकेट की ज़रूरत पड़ती है। तो वो एडवोकेट के तौर पे कौन कौन काम करते हैं, Attorney General of India, है ना। हालांकि वो ये इनके ऊपर डिपेंड करता है कि ये किनको हायर करें, मगर बेसिकली जो ये Attorney General of India के अगर आप क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्यों जो आपका यूनियन government of India रहती है वो Attorney General of India को हायर करती है।
देखिए जो Attorney General of India रहता है एडवाइस करता है यूनियन ऑफ गवर्नमेंट को ऑन ऑल लीगल मैटर्स। जितने भी लीगल मैटर्स होते हैं उसमें आपका जो Attorney General of India रहता है वो गवर्नमेंट को, यूनियन गवर्नमेंट को एडवाइस करने का काम करता है। अपॉइंटमेंट की बात कर लेते हैं तो जो इसका अपॉइंटमेंट के लिए सबसे पहला जो क्राइटेरिया होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, इंडियन सिटीजन तो होना ही चाहिए। He must have either completed five year in high court. अच्छा, ये आपको याद आ रहा होगा कि सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के लिए भी एक क्राइटेरिया था। फाइव ईयर्स का क्या होना चाहिए, हाई कोर्ट में जज होना चाहिए। अच्छा, ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए आप किसी सुप्रीम हाई कोर्ट में कोई जज है दो साल के लिए है, फिर वो दूसरे हाई कोर्ट में शिफ्ट हो गया वहाँ पर दो साल के लिए है, फिर वो दूसरे हाई कोर्ट में शिफ्ट हो गया वहाँ एक साल के लिए, तो ये टोटल भी काउंट करके आप कितना होगा, फाइव ईयर हो जाएगा। तो वो फाइव ईयर के लिए किसी भी हाई कोर्ट में या तो अलग अलग करके सक्सेशन में हो या फिर उसका एक टर्म में ही हो जाए, अगर फाइव ईयर के लिए अगर वो हाई कोर्ट का जज है तो वो क्वालिफाइड है ऑफ ए इंडियन स्टेट। या फिर क्या होना चाहिए, वो ten years in high court as an advocate, advocate के तौर पे हाई कोर्ट में होना चाहिए, प्रैक्टिस करते होना चाहिए। तो ये उसके क्राइटेरिया है। अच्छा, एक और चीज़ इसमें आता है इमिनेंट ज्यूरिस्ट। अगर प्रेसिडेंट को लग जाता है, प्रेसिडेंट के आई में कोई एक ऐसा इंसान है जो काफ़ी ज़्यादा लोगों का नॉलेज रखता है तो वो उसको अपॉइंट कर सकता है, उसके पास काफ़ी ज़्यादा नॉलेज हो। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग आर्टिकल 105 होता है, वो बात करता है पावर का, privileges and immunities of Attorney General of India. लेकिन आप एक चीज़ गौर कीजिएगा कि जब ये बात करते हैं ना privileges and immunities of Attorney General of India, तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल साइलेंस है, कुछ टॉक नहीं करता, इसके बारे में कुछ बात ही नहीं करता है वो वो बस डिपेंड करता है, वो बस छोड़ दिया गया है। किस पे छोड़ दिया गया है, पार्लियामेंट पे छोड़ दिया गया है, पार्लियामेंट ही डिसाइड कर लेता है इसका। द कॉन्स्टिट्यूशन टर्म की बात करें हम लोग तो the constitution mention no specified tenure of Attorney General of India. Attorney General of India का क्या स्पेसिफाइड टर्म होगा ये जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है वो डिटरमाइन नहीं करता है। साथ ही constitution also does not mention the procedure and ground of his removal. देखिए इसका जो आपका अपॉइंटमेंट रहता है ना Attorney General of India का, वो आपका करते हैं प्रेसिडेंट की, और on the pleasure of president ये ऑफिस है। लेकिन इसका जो रिमूवल का प्रोसेस है, देखिए आप जितने भी पोस्ट देखेंगे government of India के अंदर सबका एक रिमूवल ऑफ प्रोसीड्योर होता है। हालांकि आपका छोटे छोटे पोस्ट के लिए भी रिमूवल ऑफ प्रोसीड्योर होता है, लेकिन इस पोस्ट के लिए कोई भी रिमूवल ऑफ प्रोसीड्योर नहीं है। ओके, मतलब आपको एक बार अपॉइंट कर दिया तो प्रेसिडेंट जब चाहे उसको रिमूव कर सकता है, president can remove at any time. और अगर वो चाहे Attorney General of India तो वो रेजिग्नेशन दे सकता है किसको, प्रेसिडेंट को। He is removed when the council of dissolve and replace. देखिए होता क्या है ना, हालांकि अब तो ट्रेंड बन गया ये कि जब भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स आते हैं, कोई नया गवर्नमेंट आती है, तो उनका वो अपना एक अलग Attorney General of India select कर लेते हैं, जिनके प्रति उनके पास वन टू वन कनेक्शन भी हो, साथ ही फैथ भी हो, बिलीफ सिस्टम हो, ताकि वो इंटरेक्ट कर जाए, सब्जेक्टिव इंटरेक्शन हो उनके बीच में, government of India के बीच में और जो आपका Attorney General of India के बीच में। इसलिए जो भी पार्टी आती है, नई पार्टी आती है, गवर्नमेंट आती है, वो अटॉर्नी जनरल को चेंज कर देती है। हालांकि वो वापस उसको भी रख सकती है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो किनको एज ए लीगल एडवाइजर रखना चाहती है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग ड्यूटीज़ के बारे में बात करें तो ये basically chief legal adviser of government of India होते हैं। He advise the union government on all legal matter. जितने भी लीगल मैटर्स होते हैं ना यूनियन गवर्नमेंट के, उनमें एडवाइस करते हैं। मेनली जो ये होते हैं वो प्राइमरली लॉयर होते हैं union government in a supreme court. जब भी कोई भी केस आता है यूनियन गवर्नमेंट के अगेंस्ट में तो ये क्या एज ए लॉयर रहते हैं। अच्छा, इनका एक फंक्शन ये भी है, एक पावर के बाद बात करें तो ये किसी भी कोर्ट में जाके अटेंड कर सकते हैं कोर्ट को, और अगर जहाँ किसी भी कोर्ट में अगर यूनियन ऑफ गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ केस चल रहा है तो उसको अटेंड कर सकते हैं। तो give advice to government whichever legal matters refer to him by the president, और वो गवर्नमेंट को एडवाइस करते हैं जो भी लीगल मैटर्स रहता है अगर प्रेसिडेंट उसको रिफर करते हैं तो। अच्छा, ये और भी ड्यूटीज़ निभाते हैं जो भी कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन करता है। President keep on referring him legal matters, जितने भी लीगल मैटर्स रहते हैं on the interest of attorney general, जब भी गवर्नमेंट की बात आती है, गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी लीगल मैटर्स रहते हैं तो वो Attorney General of India उसको सॉल्व करते हैं और एडवाइस करते हैं। In the legal case where the government of India is related to the attorney general has to appear in the Supreme Court. अच्छा, जो अब प्रेसिडेंट क्या करते हैं ना कि जब गवर्नमेंट का कुछ पूछना रहता है या कुछ भी चीज़ें रहती है तो अटॉर्नी जनरल उसके पास जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के पास में, तो वो उनके बिहाफ में वहाँ पे खड़े रहते हैं। देखिए होता क्या है ना, अटॉर्नी जनरल चूंकि देखिए ये एज ए क्वालिफाइड रहते हैं, ये क्वालिफाइड तो रहते हैं ना भाई, ये क्वालिफिकेशन इनका जब मैंने आपको बताया कि इनको क्वालिफिकेशन होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के जज का, तो आप समझ सकते हैं इनके पास कितना नॉलेज होगा। और जब इनके पास इतना नॉलेज है तभी तो यहाँ गवर्नमेंट के लीगल एडवाइजर है। आप याद कर रहे होंगे 370 जो आपका आर्टिकल रिवोक किया गया था, आर्टिकल हटाया गया था, तो कहीं ना कहीं Attorney General of India का एडवाइस भी रहा होगा। देखिए attorney general of India as a legal adviser तो है government of India के, लेकिन आप ये भी जाने कि कैबिनेट मिनिस्टर में नहीं आते हैं, लॉ मिनिस्ट्री में नहीं आते हैं, ये ये उसके मेंबर नहीं होते। मैंने कभी भी नहीं, अभी नहीं कहा आपको कि ये कैबिनेट मिनिस्ट्री के मेंबर होते हैं, ये अलग एक यूनिक बॉडी है जो बस लीगली एडवाइस करते हैं। तो इनके पास इतना नॉलेज रहता है, इतना क्वालिफिकेशन रहता है कि इनको कॉन्स्टिट्यूशन की अच्छी समझ होती है, कानून की अच्छी समझ होती है, तो ये उसके बिहाफ में government of India को एडवाइस करते हैं। और जो भी आ, चेंजेस आते हैं, जो भी कुछ प्रेसिडेंट के द्वारा प्रीफर किया जाता है वो उसको फॉलो करते हैं। अच्छा, ये भी है कि जो इनका लिमिटेशन की बात कर ले हम लोग, तो इसकी लिमिटेशन क्या-क्या होते हैं। तो government of India जो रहते हैं ना, should not advice और hold a brief against the government of India. ये government of India के अगेंस्ट कोई भी बात नहीं बोल सकते हैं। साथ ही ये government of India के अगेंस्ट कोई केस भी नहीं कर सकते, है ना। अगर मान लीजिए कोई पर्सन आ रहा है, इंडिविजुअल वन आ रहा है, बोल रहा है कि नहीं मुझे government of India के खिलाफ केस करना है, तो वो as a government of India जो आपका अटॉर्नी जनरल के ऑफिस को होल्ड करते हुए वो उस गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं बोल सकते, उनके खिलाफ केस नहीं कर सकते। Okay, you are getting my point. और साथ ही साथ अगर इनको किसी के साथ किसी के साथ किसी का केस लड़ना है तो इनको उसके लिए प्रेसिडेंट से परमिशन लेने पड़ती है। अगर प्रेसिडेंट उसको रिफर करते हैं कि आप इस केस को लो, तो प्रेसिडेंट तो उनको उस केस के लिए हायर किया जाता है और उनको उस केस पे लड़ना पड़ता है। साथ ही ये कोई भी अपॉइंटमेंट नहीं ले सकते हैं as a director in any company और corporation without the permission of government of India. मतलब कि जो भी गवर्नमेंट रहेंगे वही इनको डायरेक्ट करेंगे। जो भी एक्चुअली प्रेसिडेंट क्या है, सब एग्जीक्यूटिव बॉडी है, तो गवर्नमेंट प्रेसिडेंट काम करती है गवर्नमेंट के एडवाइस पे, जो आपका मिनिस्ट्री के एडवाइस पे, प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे, तो ये पूरा का पूरा गवर्नमेंट फंक्शन के अंदर ही आ जाता है। अच्छा, इसी में एक आता है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। इसके बारे में आपको अलग से डिटेल्स में भी बताऊंगा, लेकिन इसमें बता देता हूँ कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया और additional solicitor general of India जो रहते हैं ये असिस्ट करते हैं AGI को, Attorney General of India को। और मैंने आपको जैसे बताया कि attorney general of India law minister नहीं होते सेंट्रल कैबिनेट के। सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया बस आपको असिस्ट करने का काम करते हैं। इसमें मैं आपको अलग वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मैं अभी फिलहाल में Attorney General of India की बात कर रहा हूँ, जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं constitutional body की, तो अभी इसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करते हैं, बाद में हम लोग फर्दर इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। देखिए यहाँ पर कुछ आपके Attorney General of India के बारे में दिया हुआ है, तो आप इसको देख सकते हैं कौन कौन से अटॉर्नी जनरल। 15 अभी अटॉर्नल, अटॉर्नी जनरल है के के वेणुगोपाल, जो अभी हाल में ही जून में टू ट्वेंटी ट्वेंटी में इनको फिर से कार्यभार दे दिया गया है। तो बेसिकली आप लोग ये समझिएगा कि जो आपके Attorney General of India रहते हैं वो एज ए लीगल एडवाइजर रहते हैं government of India के। और यहाँ से क्वेश्चन आया तो आपको इस चीज़ बेसिक पॉइंट को आपको याद रखना चाहिए। 76 आर्टिकल में बात की जाती है अटॉर्नी जनरल की, हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं, चीफ लीगल एडवाइजर होते हैं, एडवाइस करते हैं बेसिकली ये यूनियन government of India को। अच्छा, इनका अपॉइंटमेंट कौन होता है? अपॉइंटमेंट करने के लिए क्या होता है? हाई सुप्रीम कोर्ट के जज की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इंडियन सिटीजन मस्ट है, इमिनेंट जूरिस्ट हो सकते हैं। साथ ही इसके बारे में बात करें, इसका जो प्रिविलेज के बारे में बात करें तो प्रिविलेज जो अभी उसको मिलता है जनरली वो रहता है आपका जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहते हैं उसमें जो प्रिविलेज एंड इम्यूनिटीज़ रहते हैं वही मिलता है।
और कुछ इसमें और नहीं है। The constitution mention no specified tenure to the attorney general, कोई भी अटॉर्नी जनरल का टेनियर नहीं। अच्छा, टेनियर नहीं देने का रीजन ये भी है ना कि मान लीजिए किसी government of India को लगता है कि नहीं, जिसके, जिस अटॉर्नी जनरल को हमने हायर किया है, जो हमारा अटॉर्नी जनरल है वो हमारे अगेंस्ट काम कर रहा है, या फिर एक फैथ नहीं जान रहा है, सब्जेक्टिव नहीं हो रहा है, इंट्रैक्शन नहीं हो पा रहा है अच्छे से, तो उसको एट ए टाइम किसी भी टाइम वो क्या कर सकते हैं, उसको हटा सकते हैं। ओके, और कोई भी प्रोसीड्योर नहीं है रिमूवल का, इसीलिए इसको ईजी रखा गया था कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कितनी ईजी वे में सब चीज़ को अरेंज करके, कितना मास्टरमाइंड था उनका, जो उन्होंने सबको एक अरेंज, एक ऐसा अरेंजमेंट किया कि जो सब कुछ एक स्मूथली लेके चले। कि देखिए government of India के अगेंस्ट अगर केस हो जाता है तो अगर जो आपका Attorney General of India ही अगर उसके अगेंस्ट खड़े हो जाए तो ये तो गवर्नमेंट जनरल ऑफ इंडिया के लिए मुश्किल की बात है ना, वो अपना केस उसको तो जीतना है, हर किसी को राइट होता है अपना डिफेंड करने का, तो उसके लिए Attorney General of India अगर उसका काम नहीं करता तो उसको किसी और को रखना पड़ेगा। That's the many things. और Attorney General of India बस इतना सही, बहुत छोटा सा है, मैं आपको बताऊंगा attorney general of India and advocate general of state, इसके बारे में एक कंपैरिजन वीडियो में भी आपको ले आऊँगा। नेक्स्ट हम लोग कवर करेंगे अटॉर्नी जनरल ऑफ स्टेट, उसके बाद मैं आपको इन दोनों के बीच में डिफरेंस बता दिया करूँगा। अच्छा, मैंने आपको बताया था ना कि 143 जो आर्टिकल है इसके थ्रू क्या होता है, जो government of India के एग्जीक्यूटिव के रूप में वो कहाँ पर रह सकता है, सुप्रीम कोर्ट पर रह सकता है। और जब भी सुप्रीम कोर्ट से अगर कोई क्वेश्चन पूछ रही है, अगर इसको कि-, किसी का क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो ये अजय वन आर्टिकल 43 की जो आपका प्रेसिडेंट करता है, देता है, वो प्रेसिडेंट का राइट होता है, तो उसके थ्रू वो सुप्रीम कोर्ट में रह सकता है। तो I hope guys कि आप लोगों को आज का ये क्लास समझ में आ गया होगा और आगे भी आपके लिए वीडियो लेते रहूँगा। Have a nice day guys, bye bye, keep learning.